नमस्कार। कार्यक्रम सामाजिक सरोकार में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूर्वा त्रिवेदी। जैसा कि आप जानते हैं, इस कार्यक्रम के माध्यम से हम समाज से जुड़ी विभिन्न बातें, विभिन्न जानकारी आप तक पहुंचाते हैं और मिलवाते हैं एक ऐसे व्यक्तित्व से, आपका परिचय एक ऐसी शख्सियत से करवाते हैं जो समाज में महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं और समाज के उत्थान में निरंतर कार्य कर रहे हैं। आज एक ऐसी शख्सियत को हमने अपने स्टूडियो में यहाँ आमंत्रित किया है। कहते हैं कि भारत की जो आत्मा है वो ग्रामीण क्षेत्रों में बसती है और अगर ग्रामीण क्षेत्रों का उत्थान होगा तभी हमारे देश का पूरी तरह से उत्थान होना संभव है। आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है आश्रय संस्था के संस्थापक और होम्योपैथिक डॉक्टर डॉक्टर पंकज शुक्ला जी को। पंकज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम सामाजिक सरोकार में।
नमस्कार। नमस्कार।
जैसे कि पंकज जी बताया, आश्रय इस संस्था में आप निरंतर लगभग 18 वर्षों से कार्य कर रहे हैं और बहुत ही लंबा सफ़र आपका हो गया है। हम जानना चाहेंगे सबसे पहले आपकी संस्था के बारे में।
हमारी संस्था बेसिकली गाँव में महिला उत्थान के लिए, युवाओं के लिए और किसानों के लिए काम करती है। और व्यक्तिगत रूप से मैं मध्य प्रदेश की लगभग 4000 पंचायतों में भ्रमण किया हूँ और वहाँ की स्थिति परिस्थिति से वाकिफ़ हूँ और उसके हिसाब से हम लोग प्रोग्राम डिज़ाइन करते हैं। मध्य प्रदेश नहीं, मध्य प्रदेश के बाहर भी कई झारखंड, यूपी और कई राज्यों में हमारा काम चलता है।
हम्म।
और हम समृद्ध ग्राम समृद्ध भारत के एक एजेंडा पे काम करते हैं, जिसके अंतर्गत होलिस्टिक विलेज डेवलपमेंट आता है, जिसमें महिलाओं को सशक्त बनाना, युवाओं को रोजगार से जोड़ना, किसानों को फार्मिंग के एडवांसमेंट से बनाना, वहाँ का जो विलेज लेवल इंफ्रा है उसको अच्छा करना, स्वास्थ्य सेवाओं को समुचित रूप से जोड़ना, ये हमारा मुख्य कार्य रहता है।
हम्म। जी अ, तो जैसा कि आपने बताया कि लगभग बहुत साल तो आपको हो चुके हैं, तो कैसे आपको इस कार्य की प्रेरणा मिली? क्योंकि आप पेशे से डॉक्टर हैं, डॉक्टर तो बेसिकली वैसे ही समाज सेवी कहलाते हैं, समाज के उत्थान के लिए, लोगों के स्वास्थ्य के लिए कार्य करते हैं, लेकिन फिर ग्रामीण क्षेत्रों में जाके कार्य करना बहुत अलग एक जोन है, उसके बारे में भी हम जानना चाहेंगे पंकज जी।
एक्चुअली जो मेरी अपब्रिंगिंग हुई है गाँव से हुई है।
जी।
हमारे दादाजी बहुत बड़े समाज सेवी थे, बहुत अच्छा काम करते थे।
हम्म। हम्म।
उनको देख के मुझे प्रेरणा मिलती थी, क्योंकि वो कई बार, अगर मैं बचपन की कुछ याद बताऊं तो तीर्थ यात्रा पे जाते थे और गांव के 30-40 लोगों को लेके जाते थे और वो पहले उनको खाना खिलाते थे, रहने की व्यवस्था कर, उसके बाद खुद खाना खाते थे।
जी, जी, जी। हम्म। अच्छा।
तो उनका जो एक मूल स्वभाव था सेवा का, वो मुझे मिला।
हम्म। जी।
फिर जो मेरा पारिवारिक बैकग्राउंड रहा है वो समाज सेवियों का रहा, राजनीतिक भी रहा, उसमें सिविल सर्विस लोग भी रहे।
हम्म। जी।
तो मुझे वो एक प्रेरणा मिली। सबका जो एक मूल मंत्र था वो सेवा ही था।
हम्म। जी, बिल्कुल।
तो जब मैं बड़ा हुआ, होम्योपैथी में आया, होम्योपैथी के साथ साथ मैंने काम भी शुरू किया उसी समय से।
हुँ। जी। जी।
होम्योपैथी का मैं homeopathic medical association of India जो हमारा है, छात्रों के लिए जो जूनियर विंग थी उसका मैं अध्यक्ष भी रहा।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो उसके बाद जब मैं प्रैक्टिस कर रहा था, प्रैक्टिस साथ साथ में काम भी शुरू कर दिया हमने।
जी।
तो कुछ हमारे ऐसी चीज़ें थी जो गाँव से जुड़ी हुई थी, तो मुझे गाँव में जाने का एक अवसर मिला।
जी। जी, जी, जी।
फिर मैंने वहाँ देखा कि स्वास्थ्य तो ठीक है, लेकिन वहाँ पे आर्थिक लैकुना है, गैप है, लोग माइग्रेशन हो रहा, लोगों गाँव के बाहर जा रहे हैं, महिलाएँ मेन धारा में नहीं हैं।
जी। हुँ। जी, जी, जी। हुँ। बिल्कुल। हुँ।
तो मेरे मन में विचार आया कि मैं कुछ ऐसा करूँ कि ये सब चीज़ें भी मैं सबको एक साथ लेके चलूँ।
हुँ।
तो मैंने ग्राम्या अपना आश्रय के अंतर्गत प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया और उससे शुरुआत की हमने इस तरीके से।
हुँ। जी।
जी।
तो पहला कौन-सा क्षेत्र आपका था और किस गाँव में सबसे सर्वप्रथम आपका जाना हुआ था?
हमने जब शुरू किया तो हमने रीवा, पन्ना, छतरपुर, जबलपुर, इन सब सतना, इन इन ज़िलों में काम करना शुरू किया।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी।
तो उस समय पे करीब ये करीब दस साल पिछली बातें हैं, आजीविका मिशन चलता है मध्य प्रदेश का, जिसमें स्व सहायता समूह रहती हैं।
हुँ, हुँ। जी। जी, जी, जी।
तो उनकी जो ब्रांडिंग थी वो स्कैटर्ड थी, मतलब वो कुछ बना रहे थे लेकिन ठीक ढंग से नहीं चल रहा था।
हुँ।
तो उनके एक बड़े अधिकारी से मेरी चर्चा हुई और हमने उस पर वर्कआउट करना शुरू किया।
वर्कआउट, जी।
तो वहाँ से हमने ये देखा कि जो महिलाएँ हैं, महिलाएँ हिंदुस्तान की इकोनॉमी का बहुत बड़ा पार्ट है।
हुँ। बिल्कुल।
और अगर आज हम आज के परिवास में परिवेश में देखें तो हमारे हिंदुस्तान की जीडीपी अभी जो ईयर एंड हुआ उसमें 3.7 ट्रिलियन डॉलर है और जिसमें महिलाओं का कंट्रीब्यूशन 17 परसेंट सिर्फ है और वैश्विक रूप से सैंतीस परसेंट है।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, बिल्कुल। हुँ, हुँ।
तो अगर हम इस गैप को पूरा करें, सहभागिता लाएं, तो ये इसमें 2.9 ट्रिलियन डॉलर का और एड ऑन हो जाएगा।
जी, बिल्कुल।
तो ये मेरे दिमाग में हमेशा से था कि महिलाओं को अगर हम मेन स्ट्रीम में लेके आएंगे, उनका आर्थिक सशक्तिकरण करेंगे, देश जो है डबल स्पीड से बढ़ेगा।
जी। जी। बिल्कुल, सही कहा आपने।
तो उसी तरीके से हमने काम करना शुरू किया, वैश्विक बाज़ार में जोड़ा उनको।
जी। जी। हुँ, हुँ।
हमने इसके बाद अपना एक ई कॉमर्स का पोर्टल भी डिज़ाइन किया कि उनके प्रोडक्ट्स को हम ले जाके उसमें क्लब करें।
अच्छा जी। जी।
और हमने प्लान किया कि हम फिजिकल लेवल पे स्टोर्स खोलेंगे जिसमें सिर्फ गांव के प्रोडक्ट को ही हम लिंक करेंगे।
जी, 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 जी।
तो अगर उनको बाज़ार मिलेगा और उनको बेहतर शिक्षा मिलेगी, ट्रेनिंग मिलेगी, तो और अच्छा कर पाएंगी वो।
हुँ। हुँ। जी।
तो जो अभी हिंदुस्तान का जो अभी आबादी का महिलाओं का चौदह प्रतिशत ही व्यापार के क्षेत्र में है।
बिल्कुल सही कहा।
तो अगर हम महिलाओं को और बढ़ाना चाहते हैं तो वो चौदह प्रतिशत से लेकर अगर हम तीस पैंतीस प्रतिशत ले जाएंगे तो जीडीपी अपने आप डबल हो जाएगी।
जी। जी।
तो मेरा जी जी
सही बात है और इसके लिए सभी को प्रयास करना चाहिए और निश्चित रूप से आपका तो प्रयास बहुत ही सराहनीय है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी।
पंकज जी, जैसा कि आपने बताया अभी कि रीवा और क्षेत्र में भी कार्य कर रहे हैं।
जी।
तो हमारा अ, अभी कार्य का क्षेत्र लगभग कितना है और कितने लोग हमसे जुड़कर कार्य कर रहे हैं?
हमारा कार्य क्षेत्र तो पूरा मध्य प्रदेश में हर जगह काम चल रहा है।
जी, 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 जी।
इसके अलावा दूसरे राज्यों में झारखंड में है और नॉर्थ के समस्त जो है स्टेट्स में हम काम कर रहे हैं।
अच्छा। जी, जी।
अभी ईस्टर्न में भी जा रहे हैं, अरुणाचल प्रदेश में, उधर भी काम करना शुरू करने वाले हैं।
हुँ।
और हमारे हर डिस्ट्रिक्ट्स में डिस्ट्रिक्ट सेंटर्स हैं, एक मैन फोर्स वो है, मैन पावर जो है।
हुँ, हुँ। जी, जी।
फिर हमारे विलेज मोबिलाइज़र होते हैं जो कि योजनाओं को गांव तक पहुंचाते हैं, गांव के लोग मोबिलाइज़ करते हैं।
हुँ। जी। जी, जी, जी।
अभी क्या है, आप गांव में जाते हैं तो अभी भी महिलाओं में एक बैरियर रहता है, तो झिझक रहती है, तो कैसे उनको मोबिलाइज़ करें कि आपको बेहतर कैसे करना है, प्रेरणा कैसे दें, तो वो वो काम करते हैं।
जी, जी, झिझक भी रहती है रहती है, जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी। जी, जी, जी। जी।
तो हर ज़िले में हमारे इस तरह के मध्य प्रदेश में लोग हैं, बाहर भी हैं।
जी, जी, जी।
फिर हमने एक इंटरनेशनल दुबई में भी अपना ऑफिस खोला हुआ है वैश्विक बाज़ार के लिए, कि हम इनको क्लब कर पाएँ वहाँ पे एक पार्टनरशिप के माध्यम से।
अच्छा। जी, जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो अभी हमारा ये है कि लोकल से ग्लोबल ले जा रहे हैं सारी चीज़ों को।
क्या बात है!
तो उस तरीके से हम ट्रेनिंग देते हैं, ब्रांडिंग पैकेजिंग करवाते हैं, किस क्षेत्र में अच्छा कर पाएँ, जैसे महिलाओं के लिए है, फिर युवाओं के लिए है, फिर किसानों के लिए, अलग-अलग सेक्टर्स में कैसे काम कर पाएँ।
बिल्कुल, जी। हुँ। हुँ। जी, जी, जी। जी। जी, यानी एक बहुत बड़ी टीम को लेकर आप अभी कार्य कर रहे हैं और काफ़ी लोग इसमें जुड़ चुके हैं।
जी, जी। जी, जी। जी, जी, जी। जी, बिल्कुल।
बहुत ही बढ़िया बात है। अ, पंकज जी, जैसे कि आपने बताया कि बहुत सारे क्षेत्रों में आप कर काम कर रहे हैं, युवाओं के लिए भी है और बुज़ुर्गों के लिए भी है, महिलाओं के लिए है। तो बेसिकली स्व-सहायता समूह को ही हम टारगेट करते हैं या महिला के उत्पादों को या बाकी चीज़ें भी लेकर चलते हैं?
हमने जैसे आपसे कहा स्व सहायता समूह हो गई, इसके अलावा भी जो महिलाएं बाहर हैं, फिर ऐसे युवा हो गए कि आप देखिए कि हिंदुस्तान की पैंसठ प्रतिशत आबादी जो है पैंतीस साल के नीचे है और उसमें से पचास प्रतिशत जो है वो पच्चीस साल से नीचे है।
जी। हुँ। हाँ। हुँ। जी, बिल्कुल। हुँ।
और एक स्टडी आई कि हिंदुस्तान की जो जीडीपी है उसमें युवाओं का चौंतीस परसेंट योगदान है।
हुँ। जी।
तो मेरा मानना ये है कि युवाओं को सशक्त करना पड़ेगा, अभी उनको दिशा देने की ज़रूरत है।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो उनके लिए हम स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम करते हैं। तो उनको कैसे टैप करें, उसके लिए हमने विलेज काउंसलर बनाया हुआ है।
अच्छा।
विलेज काउंसलर वो लोग हैं जो गांव के अंदर मानव संसाधन को इकट्ठा करते हैं और उनको दिशा देते हैं।
जी। हुँ, हुँ। दिशा दे।
इसके माध्यम से पता चलता है कि इनको किस क्षेत्र में ट्रेन करें, किस रोजगार में जाएंगे ये या स्वरोजगार में जाएंगे, तो उनके लिए एक बेहतर अवसर कैसे पैदा करें, ये इस तरह से युवाओं के लिए हम काम कर रहे हैं।
हुँ। जी। जी, जी, जी। जी। जी अ, जैसे कि पंकज जी, आप तो ग्रामीण विकास के लिए बहुत सारी चीज़ें कर ही रहे हैं अ, उनके उत्थान के लिए।
जी जी।
अ, इसी तरह हमारी सरकार भी जो है वो आप जानते हैं कि ग्रामीण विकास को लेकर कितनी ज़्यादा सीरियस है और ग्रामीण के उत्थान के लिए चाहे स्कूल की बात हो, कॉलेज की बात हो या हॉस्पिटल हो, पक्की सड़कें हों, बहुत सारी चीज़ें जो हैं आजकल अ, हमारे भारत के गांव भी बहुत विकसित दिखने लगे हैं और रौनक और अच्छे से दिखाई देती है वहाँ।
जी जी। जी बिल्कुल। जी जी।
तो अ, सरकार की क्या सहायता आपको अपनी मुहिम में या अपने अभियान में प्राप्त होती है?
देखिए, बेसिकली सरकार से हमारा ये सहयोग की अपेक्षा हमेशा रहती है कि जो उनके अधिकारी हैं जो गांव के अंदर काम कर रहे हैं या शहर के या ज़िले में काम कर रहे हैं, उनके साथ हम एक कोऑर्डिनेशन बना के चले और उस समन्वय के माध्यम से हम गांव तक पहुँचे।
जी। हुँ। हुँ। जी। हुँ, हुँ।
होता क्या है कि लोग सरकार की बात को थोड़ा सा सीरियसली लेते हैं, तो उनका एक योगदान रहता है कि आप सहयोग कीजिए हमारा, कि हम बेहतर तरीके से उन तक पहुँच पाएँ और आपकी योजनाएं जो हैं उनके साथ कैसे कनेक्टिविटी बढ़ाएंगी, हमारे साथ में दोनों का संयोजन कैसे होगा, उसको दोनों को लेके हम आगे बढ़ेंगे।
हुँ। हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी।
जैसे अभी अभी हमने बुरहानपुर में ऐसा ही अभी कल ही ऐसा काम किया, वहाँ पे पूरा जिला प्रशासन था वहाँ का, <clears throat> तो उन्होंने सहयोग किया कि पूरी टीम इकट्ठा की, फिर दोनों को इकट्ठा किया, एक एम यू साइन करवाया।
हुँ। अच्छा, अच्छा। अच्छा। हुँ। हुँ।
तो इस तरीके से सहयोग रहता है सरकार का कि उसको मोबिलाइज करती है लोगों को।
जी, जी। जी, कहते हैं ना कि दो हाथ अगर 11 मिलकर काम करे बनकर, तो और ज़्यादा आसानी हो जाती है कार्य में।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अ, पंकज जी, जैसा कि आपने बताया कि अ, मतलब सहयोग की बात की आपने। जब आप ग्राम में या लोगों को समझाने के लिए जाते हैं, महिलाओं को आगे लेके जाते हैं, तो निश्चित रूप से बहुत सारी चीज़ों का भी सामना आपको करना पड़ता होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या किस तरह की परेशानियाँ होती हैं?
देखिए, पहली परेशानी तो राजनीतिक कई बार आ जाती है कि जो लोग हैं, जो लोग डेवलपमेंटल विकास मतलब विचारधारा के नहीं रहते हैं, तो बोलते हैं क्या हो रहा है, कहीं मेरा नुकसान नहीं हो जाएगा, मेरा प्रभाव तो कम नहीं हो जाएगा।
हुँ। हुँ।
पहली तो ये आती है।
जी, जी।
दूसरी आती है कि वहाँ पे जो महिलाएं हैं, तो महिलाओं को कैसे हम उनकी झिझक को तोड़ें।
हुँ। जी।
वो काम करना चाहती हैं, कई बार हम मीटिंग्स में जाते हैं, चालीस पचास महिलाएं आती हैं, सौ महिलाएं आती हैं, हाथ उठाती हैं।
हुँ। जी, जी, जी। और जी अ, गाँवों में थोड़ी-सी वो रूढ़िवादिता भी चलती है कि हमारे घर की महिलाएँ बाहर नहीं जाएँगी, घूँघट प्रथा भी अभी चल ही रही है।
हाँ हाँ, रूढ़िवादिता रहती है। हम्म, बिल्कुल
तो बहुत सारी चीज़ों का आपको अ, सामना करना पड़ता होगा।
बिल्कुल। तो उनको हम प्रेरणा देते हैं कि ऐसी सफल महिला उद्यमियों की कहानी बताते हैं, तस्वीरें दिखाते हैं और उनको हम बताते हैं कैसे आप लोग देश की अर्थव्यवस्था में मुख्य धारा को कैसे जुड़ सकती हैं।
हुँ। अच्छा। हुँ।
आप अभी अगर आपकी कमाई दस हज़ार महीने की है और हमने आपका दस हज़ार और जोड़ दिया तो वो डबल हो जाएगी, तो आपके खर्चे जो हैं कैसे पूरे हो जाएंगे, आपकी सेविंग हो जाए, कुछ अच्छा कर सकती हैं।
हुँ। हुँ। जी।
उनको थोड़ा मोटिवेट करते हैं।
जी, जी।
इसके बाद वो कुछ टाइम के बाद वो धीरे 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 झिझक टूटती है और उनको हम ट्रेनिंग सेंटर्स में ट्रेनिंग देते हैं और काम शुरू हो जाता है उनके साथ में।
हुँ। जी, बहुत बढ़िया ले अल्लाह की लेकिन काफ़ी मेहनत भरा काम ज़रूर हो जाता है, संघर्ष ज़रूर हो जाता है, क्योंकि लोगों को बाहर निकालना उनकी ही भलाई के लिए, वो संघर्ष करना एक बड़ी बात हो जाती है।
जी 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 जी। क्योंकि मेरा एक लक्ष्य है कि हर एक परिवार की आमदनी कम से कम पंद्रह हज़ार होनी चाहिए।
हुँ।
आज का जो इन्फ्लेमे इन्फ्लेशन चल रहा है, तो मेरा टारगेट यही रहता है और उसी टारगेट को लेके हम प्रोग्राम डिज़ाइन करते हैं कि उसमें महिला चूँकि गांव के अंदर ही रहती हैं, माइग्रेट नहीं होती हैं, कई बार पुरुष बाहर चले जाते हैं काम करने के लिए।
जी, बिल्कुल। हुँ। हुँ। जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो होगा ये कि अगर महिला सशक्त हो जाएंगी तो जो पुरुष बाहर काम करने गए हैं वो भी वापस आके उनके उनको उसी काम में सहयोग भी कर सकते हैं, तो माइग्रेशन भी रुकता है।
जी। जी।
फिर अगर आप देखिए कोई पुरुष बाहर गया है या मान के चलिए कि एक गांव का आदमी अहमदाबाद चला गया काम करने, उसको वहाँ बारह हज़ार तेरह हज़ार रुपये मिल रहे हैं, उसका खर्चा कितना वहाँ पे बचा के तो तीन चार हज़ार ही लेके आ रहा है।
हुँ। 2-3 हज़ार, जी।
तो अगर हमने महिलाओं को सशक्त करना शुरू कर दिया, वो देखेंगे तो उनको वो बिल्कुल बिल्कुल होगी, इस तरीके से काम होता
हुँ। आमदनी भी दुगनी हो जाती है, बिल्कुल जी। जी, जी, जी। अ, पंकज जी, जैसे कि आप अ, जब ग्राम में जाते हैं, गाँव में जाते हैं, तो क्या हम उसको टारगेट करते हैं कि इस गाँव में हमको कौन-कौन सी कमियाँ दिखाई दे रही हैं, तो हम उसके ऊपर वर्क करते हैं, या अपना कोई अभियान जो हम डिज़ाइन करते हैं उनको हम गाँवों में जाके संचालित करते हैं?
जी, जैसे मैंने कहा कि वहाँ पे जो संसाधन है पहले उसको देखते हैं कि किस तरह के अनुकूलताएँ हैं और प्रतिकूलताएँ क्या हैं।
जी, जी, जी। जी।
अनुकूलताएँ हैं तो उसको हम पॉजिटिवली उस हिसाब से मोड़ लेते हैं, प्रतिकूलताओं के लिए हम उसको दूर करते हैं कि उसको दूर करके उस बैरियर को कैसे काम करते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
फिर हमारा एक सेट माइंड सेट रहता है कि हमको क्या-क्या काम करने हैं।
जी।
जैसे कि हमने अगर काम करना है महिलाओं के लिए तो कौन से प्रोग्राम चलाएंगे, युवाओं के लिए कौन से चलाएंगे, किसानों के लिए हम देखते हैं कि वहाँ पे कृषि के संसाधन कितने हैं।
हम्म, हम्म,
आप देखिए, बिल्कुल देखिए हिंदुस्तान में लगभग साठ प्रतिशत जो है फार्मिंग पे डिपेंड्स है, लाइवलीहुड्स, और उसका एडवांसमेंट फोर्टी परसेंट ही है अभी हिंदुस्तान में।
हम्म, तो कृषि को लेके कौन? जी, जी, जी। जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म,
चालीस प्रतिशत किसान ही सक्षम है जो एडवांसमेंट में है।
जी। जी, जी, जी।
और अगर ब्राज़ील और अमेरिका को देखेंगे वहाँ पचहत्तर परसेंट और पंचानवे प्रतिशत है।
जी, जी, जी। अभी भी आधुनिकता की तरफ हमारे किसान पूरी तरह से नहीं आए हैं।
बिल्कुल, और, और हमारी जीडीपी अठारह प्रतिशत किसानों पर निर्भर है।
जी। हाँ, बिल्कुल है।
तो निश्चित रूप से किसान को सशक्त करना पड़ेगा, जो रूटीन काम कर रहे हैं उससे हट के काम करना पड़ेगा।
हम्म। जी।
तो अभी सरकार भी काम कर रही है एडवांसमेंट के लिए। आप देखिए अभी ड्रोन से खेती करने के लिए, सिंचाई करने के लिए, कीटनाशक डालने के लिए तैयारी कर रहे हैं।
हम्म।
तो एडवांसमेंट यही है।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म।
तो अगर किसानों को एडवांसमेंट करेंगे हम उनका, उनकी फार्मिंग को एडवांसमेंट करेंगे, ठीक, ऑर्गेनिक पे ले जाएंगे, एरोमेटिक पे ले जाएंगे, आप औषधि खेती करवाएंगे, बहुत सारी चीज़ें हैं, कैश क्रॉप पे ले जाएंगे, तो निश्चित रूप से उनका भी फ़ायदा होगा।
हम्म। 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 जी। जी, जी, जी।
तो हर चीज़ों को, परिस्थितियों को देख के हम प्रोग्राम डिज़ाइन करके फिर काम शुरू करते हैं वहाँ।
जी। पंकज जी, जब गांव में जाते हैं तो बेसिकली आप तो डॉक्टर हैं, तो स्वास्थ्य को लेकर क्या स्थिति ग्रामों में दिखती है, कितनी सजगता दिखती है?
तो गाँव में एक चीज़ मैंने देखा है कि जैसे पी एच सीज हो गए बहुत सारी अभी, और टेलीमेडिसिन भी मध्य प्रदेश में शुरू हो गया है, लेकिन उसका पेनिट्रेशन उतना अच्छा है नहीं अभी।
हम्म। हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म।
तो गांव के लोग क्या करते हैं, कई बार जाते हैं डॉक्टर को दिखा के आते हैं और सेकंड प्रिस्क्रिप्शन करते ही नहीं है, फॉलोअप कभी नहीं करते।
हम्म। जी।
मतलब नाइन्टी परसेंट केस में गांव के लोग फॉलोअप नहीं करते।
हम्म। जी।
तो डॉक्टर ने जो लिख दिया वही पर्चा लेके दवाई लेके खाते रहते हैं, खाते रहते हैं, पता नहीं क्या खाते हैं। मैंने अभी एक गाँव में एक ऐसा केस देखा रिसेंटली, मैं गया तो उन्होंने, वो भोपाल आए थे दिखाने के लिए, कोई बड़े डॉक्टर को दिखाया, और वो लीवर डिजीज़ की दवाई खा रहे थे, और वो दवाई उन्होंने छः महीने खाया, दोबारा दिखाया ही नहीं, बोले कहाँ जाएंगे दिखाने के लिए।
हम्म, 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 हम्म। जी। हम्म। जी, जी। हम्म। तो दवाई खाते रहो, बताइए।
तो मेरे दिमाग, हाँ, मेरे दिमाग में ख्याल आया कि क्यों ना ऐसी व्यवस्था बनाई जाए कि उनको सेकंड प्रिस्क्रिप्शन गांव में ही मिल जाए।
जी, जी। हम्म।
तो हमने एक अभी प्रोग्राम डिज़ाइन किया, ई पंचायत।
जी। अच्छा।
ई पंचायत ऐसा प्रोग्राम डिज़ाइन किया कि पंचायतों के ऊपर सारी सुविधाएं टेक्नोलॉजी आ जाए, उसमें कंसल्टेंट भी आ जाए, कृषि कंसल्टेंट भी आ जाए, एच आर सर्विसेज आ जाएँ, और जो डॉक्टर्स हैं गवर्नमेंट के वो इम्पैनल्ड होके, भाई अगर वो एक बार दिखा के आ गया तो दोबारा ऐसी सुविधा हो जाए कि वो अपना प्रिस्क्रिप्शन से चर्चा कर सके अभी लेना है कि नहीं लेना है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म। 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 हम्म।
अभी हम उसके वर्कआउट ही कर रहे हैं स्वास्थ्य के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर।
हम्म। जी। जी, जी, जी।
तो ये अभी हम लागू करने वाले हैं पिछले अगले एक दो महीने में, तो निश्चित रूप से सफलता मिलेगी और लोगों को समुचित स्वास्थ्य सुविधाएं मिल पाएंगी इस तरीके से।
जी, जी। जी, बहुत ही बढ़िया और बहुत बढ़िया आपकी योजना है इस तरह की और ये तो अ, काफ़ी लोगों को फ़ायदा हो जाएगा और ज़ाहिर-सी बात है स्वास्थ्य को लेकर जो ज- जागरूकता है वो भी हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में आ जाएगी।
जी जी बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
वही बात पंकज जी स्वच्छता को लेकर भी लागू होती है।
जी, जी, बिल्कुल।
स्वच्छता का रेशो आप हमारे शहरों की अपेक्षा ग्रामीणों में कितना देखते हैं?
अभी तो बहुत अच्छा हो रहा है, कुछ गाँव तो बहुत अच्छा कर रहे हैं।
जी।
पहले जो ओपन था सारी चीज़ें, अभी गाँव में लोगों के यहाँ आपके टॉयलेट्स बन गए हैं, मैक्सिमम टॉयलेट्स बन रहे हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। जी।
इस सरकार ने बहुत काम किया मोदी जी के नेतृत्व में।
जी, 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 जी। हुँ।
तो मैं ये मानता हूँ कि अभी भी लेकिन उनको एक जागरूकता कहीं ना कहीं करना पड़ेगा, मतलब कंटिन्यूअस अप्रोच करनी पड़ेगी गाँव के अंदर। शहर के अंदर तो क्या है कि बहुत सारे हैं कि आप कैमरे लगे डरते भी लोग कचरा फेंकने से।
जी। जी। हुँ, हुँ।
गाँव के अंदर अभी कैमरे नहीं हैं, ठीक है, गाँव के अंदर कोई रोक टोक नहीं है, जो भी है सो प्रेरणा से है।
जी। जी, जी, जी। हुँ, हुँ।
लेकिन उनको रेगुलरली वहाँ के प्रशासन को, जैसे पंचायत स्तर पे सरपंच होते हैं, सचिव होते हैं, रोजगार सहायक होते हैं, उनको मेरा मैं यह मानना है कि हर वीक ना एक बार ऐसा प्रोग्राम करना चाहिए स्वच्छता के ऊपर भी, जिससे कि गांव स्वच्छ रहे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ। जी।
अभी ये थोड़ा सा काम करने की ज़रूरत है।
गाँव स्वच्छ रहे। जी, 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 जी। नहीं सही बात है क्योंकि स्वच्छता ही सर्वोपरि है और स्वच्छ रहेंगे तो स्वस्थ भी रहेंगे।
जी। जी, जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी अ, पंकज जी जैसे कि आप जब जाते हैं अ अ, अभी जैसा सबसे पहले आपने कहा था कि एक बड़ी प्रॉब्लम आ रही है कि अ, ग्रामीण क्षेत्रों से लोग प पलायन कर रहे हैं।
जी।
अ, आपको क्या लगता है कि सबसे बड़ी ऐसी कौन-सी वो अ, ऐसी चीज़ है जो उन्हें अपने गाँव में रहने से अभी रोक रही है? क्योंकि रोज़गार भी वहाँ पहुँच रहा है, सुविधाएँ वहाँ पहुँच रही हैं। तो क्या ऐसा है कि युवा जो है पलायन करके और खेती की तरफ अग्रसर ना होते हुए और शहर की तरफ भाग रहे हैं?
देखिए, समुचित अवसर का अभाव ही है और कुछ नहीं।
जी।
वो लोग जो काम करना चाहते हैं उस तरह का काम उनको मिल नहीं पा रहा है कहीं ना कहीं।
हुँ। हुँ, हुँ।
योजनाएं सरकार की जाती हैं, सरकार की योजनाओं का समुचित क्रियान्वयन जो है रूट लेवल पे कहीं ना कहीं मिस हो जाता है, तभी ये स्थिति आती है।
जी। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
तो एक गुड गवर्नेंस की अगर हम बात करें तो यही है कि जो पलायन लोग कर रहे हैं उनको हम उनके इंटरेस्ट चेक करें, उनका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, खेती में है, नौकरी करने में है या कि स्वरोजगार में है।
हुँ, हुँ। हुँ। जी। हुँ। हुँ। हुँ।
और अगर उनका इंटरेस्ट खेती करने में है तो उस तरह की हम खेती का उनको प्रशिक्षण दें।
हुँ।
अगर उनको रोज़गार में करना है तो हम हमको ये करना पड़ेगा कि किस कंपनी को उस तरह का रोज़गार चाहिए, तो टू वे करना पड़ेगा।
जी।
हमने जो विलेज काउंसलर की बात की, उनका काम यही है कि एक तरफ कंपनी से बात करेंगे या सरकार से बात करेंगे, दूसरी तरफ वहाँ के लोकल कम्युनिटी से बात करेंगे।
हुँ। जी। जी, जी, जी।
तो इस समन्वय से उस तरह का मैन पावर तैयार करना है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तीसरा, अगर स्वरोजगार है तो किस तरह की छोटी इंडस्ट्रीज़ वहाँ पे डेवलप की जाए।
डेवलप की जा सकती है।
तो ये इस तरह से काम करने से ही पलायन रुकेगा और काफ़ी हद तक अभी रुक रहा है।
जी।
अभी तो बहुत कम हो गया है पलायन करना, क्योंकि सरकार ने कई योजनाएं चलाई हैं, लेकिन अभी भी बहुत, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
हुँ, हुँ, हुँ। जी, और आवागमन की सुविधा भी थोड़ी-सी सरल हो गई है, तो ब गाँव के बच्चे भी निकल के सुबह जाके और शाम को घर पर भी आ सकते हैं, तो वो भी एक प्लस पॉइंट है कि जी।
हाँ, जी जी जी। और मैंने एक चीज़ और देखा है, एक टेक्नोलॉजी का अभाव भी है आजकल।
हुँ।
अभी मैं कुछ स्टडी पढ़ रहा था, तो हिंदुस्तान की महिलाओं में सिर्फ पचास दो हज़ार सोलह की स्टडी थी, फिर इसके बाद कोविड आ गया तीन साल, तो कुछ काम 4.5 का डिक्लाइन वैसे ही हो गया।
हम्म, हम्म। जी, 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 जी।
तो वहाँ पे 50% महिलाओं के पास ही मोबाइल की सुविधा है और उसमें से 80% महिला महिलाओं के पास इंटरनेट नहीं है।
जी। जी, जी, जी। मैं बिल्कुल आपसे यही पूछने वाली थी पंकज जी के टेक्नोलॉजी को लेकर अभी कितनी जागरूकता वहाँ आई है और हम क्या कर रहे हैं।
तो बिल्कुल। वो हाँ, बिल्कुल उसी के लेके मैं बात कर रहा हूँ।
जी, हाँ।
तो मैंने एक उस पर सर्वे किया, काफ़ी डेप्थ स्टडी की, तो मैंने ये पाया कि अगर 50% महिलाओं के पास मोबाइल फ़ोन नहीं है और 80% उनमें से बिना इंटरनेट के हैं, सिर्फ कॉल अटेंड करते हैं, तो ये मुख्य धारा से बिल्कुल अलग है।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल अलग है।
आज देखिए टेक्नोलॉजी पूरी मोबाइल से है, हर चीज़ मोबाइल के ऊपर आ गई है, आपकी एजुकेशन, ट्रेनिंग, हर चीज़ आ गई है।
बिल्कुल। जी, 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 जी।
तो अगर जितना पुरुषों का अनुपात है उतना महिलाओं को दे दिया जाए, महिलाओं को अगर इस मोबाइल से उनको मोबाइल दे दिए जाए, इंटरनेट दे दिए जाए, तो एक तो ग्रोथ रेट हिंदुस्तान की 17 बिलियन डॉलर जो है सिर्फ राजस्व आएगा मोबाइल बांटने के बाद हिंदुस्तान की जीडीपी में।
हम्म। जी, जी। बांटने के बाद। जी, जी।
दूसरा, महिला कनेक्ट हो जाएगी टेक्नोलॉजी से, उसको ई एजुकेशन से और ई ट्रेनिंग से।
टेक्नोलॉजी से। जी। जी।
अगर आप उनको कहीं भी रहे, दूरस्थ रहे, अगर उसके पास टेक्नोलॉजी है, इंटरनेट है, तो ट्रेनिंग ले सकती है मोबाइल पे अपने, काम कर सकती है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये बहुत बड़ी चीज़ होने वाली है टेक्नोलॉजी क्षेत्र में, जो सरकार प्रयास कर रही है, अभी डिजिटल विलेज बनाने रही है।
जी, जी।
अभी जो मोदी जी का प्रोग्राम आया है जनमन वाला, ये चल रहा है पीएम जनमन, उसमें एक ये भी एजेंडा है कि भाई डिजिटल विलेज बनाया जाए।
जी, जी, जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो हमने तो ये पंचायत पहले से शुरू कर दिया, उसमें यही सारी चीज़ें हैं।
क्या बात है, मतलब आप टेक्नो फ्रेंडली होने के लिए भी ग्रामीण क्षेत्र में काम कर रहे हैं।
जी जी। जी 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 जी।
अ, अगर पंकज जी, मतलब अ, सभी लोग चाहते हैं कि क्योंकि हम सभी गांव में अ, पले बड़े हैं और गांव की मिट्टी से सब कहीं ना कहीं जुड़े हैं, तो लोग भी चाहते हैं कि नहीं, जहाँ पैदा हुए हैं कि वहाँ की मिट्टी सशक्त बने, वहाँ के गांव सशक्त बने।
जी जी। जी जी। जी जी।
तो कई लोग और भी अगर आपसे जुड़ना चाहें, आपकी संस्था से जुड़ना चाहें, तो किस प्रकार आपके कार्यों में सहयोग कर सकते हैं वो और किस तरह से जुड़ सकते हैं?
जी। जी। मेरी संस्था association for sustainable rural empowerment है, जो आसरे नाम से है। उसमें हमने कई प्रोजेक्ट, ग्राम्य नाम से प्रोजेक्ट भी चलाते हैं गांव के लिए। अगर कोई उसमें सहयोग करना चाहता है, इस तरह के विचार रखता है कि गांव का विकास हो, देश का विकास हो, तो हमारा ईमेल है contacts at the rate Aasray Bharat dot com और मेरा उसमें व्यक्तिगत ईमेल है president at the rate Aasray Bharat dot com.
जी।
तो आप उसमें ईमेल करके अपना
इंटरेस्ट शो कर सकते हैं।
इंटरेस्ट शो कर सकते हैं और हमारे ऑफिस से आपको, आप उसमें अपना कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए, सारी चीज़ें दीजिए, कॉल भी कर सकते हैं।
जी, जी, बिल्कुल। जी, और अगर सपोज़ उनके गांव में किसी तरह की कोई समस्या है या अपने गांव को भी मैं कुछ परिवर्तन की दिशा में कार्य करना चाहते हैं, वो व्यक्ति भी आपको संपर्क कर सकते हैं।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल, श्योर। किसी तरह की कठिनाई है, परेशानी है, आ, कोई चीज़ का अभाव हो रहा है, कोई ज़रूरत चाहते हैं, कोई मदद चाहते हैं, हमको निश्चित रूप से वो कॉल कर सकते हैं और कांटेक्ट कर सकते हैं।
जी, जी, जी। जी। जी, तो देखा दर्शकों आपने कि किस तरह से पंकज जी और उनकी जो पूरी टीम है वो गांवों के सशक्त विकास के लिए, उन्हें सशक्त बनाने के लिए, उनके समृद्ध विकास के लिए किस तरह से निरंतर प्रयासरत है और आगे भी कार्य कर रही है। और मैं भी आपसे यही कहना चाहूँगी कि इस नेक कार्य से हम सभी कहीं ना कहीं जुड़ें, क्योंकि सिर्फ सरकार का प्रयास नहीं है, हमारे देश को आगे बढ़ाने के, बढ़ाने का हम सबको, हम सबको सहयोग देना आवश्यक है। तो निश्चित रूप से अगली बार कुछ नई शख्सियत के साथ इस कार्यक्रम में आपसे फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए कार्यक्रम सामाजिक सरोकार से आप सभी को नमस्कार।
नमस्कार।